कहने को तो सिर्फ ये एक चटनी है, बट ये चटनी हमारे कितना काम आती है। हम इसे पकौड़े के साथ, सैंडविच के साथ, कचौरी के साथ या पराठे, पूड़ी, चपाती सबके साथ खाते हैं और ये चटनी सबको पसंद आती है। तो यही रेसिपी आज मैं आपके साथ शेयर करूँगी। आइए स्टार्ट करते हैं। हरी चटनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे छोटी वाली हरी मिर्च ली है, दो बड़ी मिर्ची हैं, कच्चा मैंगो है, जिंजर का टुकड़ा है एक, और ढेर सारा हरा धनिया और पुदीना है। और इसको अभी इस तरीके से ऐड कर लेना। मैंने कच्चा मैंगो लिया थोड़ा सा, उसको पील नहीं करना है, ऐसे ही ऐड कर देना है। मैंने जिंजर और यहाँ पे ग्रीन चिल्ली ऐड कर लिया है। एक आधा इसमें से काफ़ी स्पाइसी है, आधा थोड़ा स्पाइसी है, मैंने दोनों को बैलेंस करके इसमें ऐड किया है। थोड़ा सा काला नमक और रेगुलर सॉल्ट मैंने इसमें ऐड किया है। अक्खा जीरा ऐड करेंगे थोड़ा सा, दो चम्मच के करीब मैं यहाँ पे दही ऐड कर दूँगी। दही से काफ़ी अच्छा कलर आएगा इस चटनी में और स्वाद भी बहुत ही अच्छा आता है। यहाँ पे ढेर सारा हरा धनिया, पुदीना मैंने ये ऐड कर दिया है और कलर को अच्छा रखने के लिए मैंने इसमें आइस क्यूब ऐड किया है और अभी इसको ढक्कन लगा करके अच्छे से पीस लेना है। मिनटों में चटनी बन करके रेडी हो जाती है। बिलीव मी, बहुत ही स्वादिष्ट ये चटनी बनती है। लुक एट this, कितनी अच्छी चटनी बन के हुई है रेडी। और इसका देखिए कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ है, बिल्कुल ग्रीन कलर है, देखने में भी अच्छी लग रही है। और आप इसे पकौड़े, सैंडविच, कचौरी किसी के भी साथ एंजॉय कर सकते हो। ये हमारी पुदीना की चटनी रेडी हो गई है। आप ये चटनी ज़रूर से बनाइएगा, बिलीव मी आपको पसंद आएगी। और कहीं भी कुछ भी इस वीडियो में पसंद आया है तो मेरे चैनल को ज़रूर से लाइक कीजिएगा। आगे की अच्छी अच्छी रेसिपी देखने के लिए thank you for watching.